हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Oppo F17 and Oppo F17 Pro के ऐप लॉक के बारे में। गाइस, आप लोग को यह फीचर डिफ़ॉल्ट में प्रोवाइड किया जाता है ओप्पो की तरफ से। एंड आप लोग अगर किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते या फिर एप्लीकेशन में लॉक लगाना चाहते तो ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ में होने वाली। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करें और यहाँ पे आप लोग को चले जाना है सिक्योरिटी वाली सेटिंग में, और यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिलेगा ऐप लॉक का। पर्सनल प्रोटेक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऐप लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा, क्लिक कर दीजिएगा इस पर। फर्स्ट टाइम अगर आप लोग इंटर कर रहे तो आप लोग को पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा, जो कि आप लोग ध्यान से क्रिएट करें कि आगे चल के आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे ना हो। तो हम यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट कर देते हैं अपना। जैसे आप लोग पासवर्ड क्रिएट करेंगे, आप लोग की जितनी भी एप्लीकेशंस रहती है, जो भी डिफ़ॉल्ट वाली रहती है या फिर आप लोग ने जो भी इंस्टॉल किया रहता है, वो एप्लीकेशंस यहाँ पे आ जाती है। तो यहाँ पे जैसे कोई भी एप्लीकेशन पे आप लोग लॉक लगा सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं जो है एक कोई भी एप्लीकेशन पे लॉक लगाना चाहूँगा, जैसे मैं थीम स्टोर पे ही लॉक लगाना चाहूँ तो इस पर मैं क्लिक करूँगा, इनेबल पासवर्ड वेरिफिकेशन पे क्लिक करूँगा और यहाँ से आप लोग डायरेक्टली इसको हाइड भी कर सकते हैं होम स्क्रीन से। एंड हमने यहाँ पे पासवर्ड जो है इनेबल कर दिया है। और जैसे अगर हम थीम स्टोर के यहाँ पे ओपन करेंगे तो फर्स्ट टाइम में आप लोग को यहाँ पे जो है पासवर्ड अपना डालना पड़ेगा। एंड आप लोग अपना फिंगरप्रिंट भी डाल सकते हैं, जो कि आप लोगों ने डिफ़ॉल्ट में डाला होगा। फिंगरप्रिंट भी यहाँ पे आप लोग डाल सकते हैं और यहाँ पे जो आप लोग का इस टाइप से लॉक लग जाएगा, ऐप लॉक जो है इस टाइप से वर्क करता है। एंड आप लोग कोई भी एप्लीकेशन पे और भी लॉक लगा सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे आप लोग को और भी इसके बारे में बताऊँ। जैसे हमने यहाँ पे जो थीम स्टोर में लॉक लगा दिया था, अगर हमको उसको उसके लॉक को हटाना है तो आप लोग इसको यहाँ से डिसेबल डायरेक्टली कर सकते हैं। एंड अगर आप लोग सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग use fingerprint for app lock पे क्लिक कर दीजिएगा, जिसमें अगर आप लोग को फिंगरप्रिंट को भी ऐड करना है अपने ऐप लॉक में तो वो ऑप्शन आप लोग यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। मॉडिफाई प्राइवेसी पासवर्ड पे क्लिक करके आप लोग अपना पासवर्ड वगैरह चेंज वगैरह कर सकते और आप लोग इसका पासवर्ड जो है रीसेट भी कर सकते, डिफ़ॉल्ट में आप लोग इसको कर सकते हैं। एंड उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.